पवित्र थिर्थ नगरी पुष्कर में इस्तित बांगण मंदिर में चल रहे जुला मोसव को देखने के लिए भक्तों का बारी जन से लाब प्रति दिन उमण रहा है। ये जुले आगामी 29 तारिक तक चलेंगे। नयारंग जी मंदिर के विवस्तापक सतनारायन रामावत ने बताया कि 25 अगस्त को साई छे बज़े से रात्री ग्यारा बज़े तक एक विशाल भजन संद्या का कारीकरम रखा गया है। जिसम ब्यावर की गायत्री जोसी एवं दिली के हैम राज जोसी अपने भजनों की प्रस्तूती देंगे। इन भजनों की प्रस्तूती भगवान व्यकुंटनाथ के सामने दी जाएगी। ब्रह्म पुषकर न्यूज के लिए दिनेश पारासर की रिपोर्ट। पवित्र तिर्थनगरी पुषकर में इस्तित बांगण मंदिर में चल रहे जुला मोच। अमाथ जाते भादे कि रहे होता है प्रस्तूती जाते है धुषकर फैसा ने विए था प्रस्तूती चाहते है प्रस्तूती लोग दुषकर लोगगे। अध़ युषकर लोगगे। को बीने आप को बाये लाया जीने को जीने थे बगर मर्मर कर जीने के बजे तुर बजे इसे बिचलो आज़ मत तो रोबर भी देखे तुनिया पे बेरा उचारा राओं का इसात मेरा जारा रहो रोडा तुनिया में आज बड़े पुषपर ये चारों के धूने वाले बंदे में भूत तुने रखते हैं यहां बात सकते हैं कि नहीं सब्सक्राइब को आपके कैसा लग रहा है पुषकर आपके आपका नाम पुषकर के नहीं रंग जी के मंदिर में सावन के जूले लगता है इसमें आज भालों से बात करते कि उनको यहां आकर कैसा लग रहा है अपको कैसा लग रहा है आपको कैसा लग रहा है यहां जूलों में आकर यहां की खास बात सबसे अलग जो आपको कहीं और नहीं मिली हो जार्मिक महhnut हो जाता है और पैरेंट के साथ में या फैंक्स रोगी अपने साथ में जाता है कि हम लोग जाएंगी तो आप पे अपने रिष्टेदार बाहर से भी कुछ लोग आते हैं की दिए चुरू के आरिजन के बारे में कुछ जानकरी लेते हैं सर आप कुछ बताएंगे कि जूले कब से स्टार्ट होते हैं और क्या है इनकी आगड़ शुक्ती बगवान के जो जुला महसव है वो सावन मास में आते हैं बगवान किस्म की लिलाएं इसमें दिखाई जाती है और वही ये मंदिर जब से प्रतिष्टा हुई है 1912 से तब से ये आरिकरम चलता रहा है इसी के नुरूप इस साल भी 1313 अगस्त से प्रारम हुए थे बगवान के जुले और 29 अगस्त बड़ी 30 को समापन होगा इसका इसके दर्मियान हर दिन बगवान का संगार चेंज होता है अलग-अलग रूप में संगार होता है जो हमारे सव पिंडिन जो पुजारी है वो बगवान का संगार करते नित्ते और बहार जो ये जहांकियां वगर है वो जो स्वच्चलित जो इलेक्ट्रोनिक है वो जहांकियां भी है और दूसरी स्थरव आप देख रहे हैं हमारी जो जहांकियां है वहां हर तिर्टिस्तान को हमने दर्शाया है जैसे हरी द्वार, इसी केश, बदरिनाथ, मतुरा, गोकुल, बरंदावन हर दिन चेंज होता है हर दिन भक्तों को हम ये कोशिस करते हैं कि ये नए पन में भखवान के दर्शन हो नई चीज देख रहों को मिले और भक्तों की भीड इसी तरह से लगी रहे हैं कि कोशिस करते हैं ज्यादा ज्यादा लेजिन जितनी भी होती है उससे पब्लिक बहुत कुश है और हर साल भीड में बड़ोतरी होती है और पुशकर में ये एक ऐसा मंदीर है जहां इतना बड़ा योजन धूलों का होता है इसमें देखने हैं जो में धूला धूले थे इस वार एक अलस्जी को इस दिन तो इतनी अपार भीड़ती कि हम लोगों को काफी अच्छी व्यवस्ताइं करनी पड़ी और पुलिस की भी बिस्ताइब